हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि बकरे बकरियों के लिए Nilzan Syrup का सही इस्तेमाल कब कैसे करें, क्योंकि मेरे पास बहुत इस तरह के कमेंट्स में भी और व्हाट्सएप पर इस तरह के मैसेज आ रहे थे कि भेड़ बकरियों के लिए कि सर हम जो ये Nilzan Syrup का उपयोग करते हैं क्या कब कैसे उपयोग कर रहे हैं, प्रेग्नेंट बकरियों के लिए सेफ है या नहीं, किस तरह की दिक्कत हो जाती है तो हम इसका उपयोग करना चाहिए, कितनी डोज इसकी सही है, और यदि इसका उपयोग यदि हम करते हैं तो कई बार हमें इस तरह के जो साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। तो आज की वीडियो में बताऊंगा कि यदि आप जब इसका उपयोग करते हैं तो क्या आपकी बकरे बकरियों में इसके किस तरह के साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं, क्या उससे आपको घबराना सही है या नहीं, या जब आप इसका उपयोग करते हैं तो कब माने कि आप अपने पशुओं की सही डिवर्मिंग हुई है या नहीं, यानी पेट के कीड़े मारने की सही दवा इसमें आपके बकरे बकरियों में काम की है या नहीं, इसके बारे में आज की वीडियो के अंदर पूरी डिटेल से ए टू जेड जानकारी आपको दी जाएगी ताकि आपको किसी भी तरह का कोई कंफ्यूजन ना हो। तो इस चैनल पर जितने भी जो भेड़ पालक हैं, बकरी पालक हैं, पहली बार आए हैं या नए जुड़े हैं तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि इस चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है ताकि आपको प्रॉपर नॉलेज देखने को मिले। पता है जो भेड़ पालक बकरी पालक है उन्हें ये पता है कि हम नीलजान देते हैं, लेकिन उन्हें अभी तक ये पता नहीं कि इसके क्या बेनिफिट हैं और क्या इसके साइड इफेक्ट भी हैं। यदि इन दोनों के बारे में आपको सही जानकारी होगी तो आप अपने बकरे बकरियों में सही इस्तेमाल इसका कर सकते हैं। तो देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस नीलजान के अंदर किस तरह का साल्ट मिले हुए होते हैं। तो इसके अंदर एक तो होता है Levamisole Hydrochloride, oxyclozanide, copper sulphate, zinc sulphate, cobalt sulphate. कहने का मतलब है कि इसके अंदर साथ साथ में कुछ इस तरह के जो एलिमेंट्स हैं, तत्व हैं, वह भी इसके अंदर मिले हुए होते हैं। तो उनका क्या काम है, तो ये देखो इसका उपयोग कब करते हैं, जो भेड़ पालक है बकरी पालक कैसे करते हैं। देखो ज़्यादातर जो भेड़ पालक है बकरी पालक हैं सिर्फ पेट में जो कीड़े हैं उनको मारने के तौर पर ही करते हैं। हालांकि इसका उपयोग पेट के कीड़े मारने के तौर पर ही नहीं, इसके अलावा भी इसका अदर भी उपयोग पशु में बेनिफिट देता है। यदि आपकी जो भेड़ बकरियां हैं कमज़ोर हैं, कई दिनों से यदि कमज़ोर है, वज़न नहीं ले पा रही हैं, कमज़ोरी की तरफ हैं, तो उस स्थिति में आप इस तरह के जो डिवर्मर का उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर साथ में एलिमेंट्स आते हैं। कोई इस तरह की जो डिवर्मिंग होती हैं उनका जब भी यदि हम उपयोग करते हैं बकरे बकरियों में तो वो क्या करती हैं कि लीवर पर ज़्यादा इफेक्ट डालती हैं। तो ये एक ऐसा तरह का जो डिवर्मिंग है जो यदि आप अपने भेड़ बकरियों में उपयोग कराते हैं तो भेड़ बकरियों में इतनी जलन पैदा नहीं करता या इतना नुकसान लीवर का नहीं करता, या आपको साथ में कुछ इस तरह की जो लीवर टोन एक्स्ट्रा साथ में देने की आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं रहती। ये अकेला ही आपकी बकरे बकरियों में अच्छा काम करता है, भेड़ में भी अच्छा काम करता है।
तो कहने का मतलब है कि पेट में किसी भी तरह के कीड़े, यदि पेट में किसी भी तरह के कीड़े, round worms, tape worms, nematodes, Fasciola species तरह के हैं वर्म्स, तो उस स्थिति में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। एक आपने भेड़ बकरियों में एक बीमारी देखी होगी जिस प्रकार से लिवर फ्लूक है, बोटल जा है, जिसमें क्या होता है कि भेड़ बकरियों के जबड़े के नीचे सूजन आ जाती है। अब सूजन आ जाती है, कई बार क्या करते हैं कि एक दिन सूजन, जैसे रात के समय आपने सूजन देख ली, फिर दिन में वह सूजन चली जाती है, यानी आपको दिन में कभी वो सूजन आपको दिखाई देती है, कभी सूजन वह चली जाती है और धीरे धीरे आपकी बकरियां खाना पीना कम कर देती हैं। तो उस स्थिति में आप इस नीलजान का उपयोग करा सकते हैं, यही आपकी भेड़ बकरियों में अच्छा रिजल्ट दे सकती है। कहने का मतलब है कि लीवर फ्लूक, बोटल जा जैसी बीमारियों में सिर्फ यही एक नीलजान है जो आपकी भेड़ बकरियां या बड़े पशुओं उनमें अच्छा काम करती है। तो उस स्थिति में आप इसका उपयोग कराएंगे तो अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। इसी तरह से पेट में अदर जो वर्म्स हैं, कीड़े हैं, जिस तरह से आपकी भेड़ बकरियां डायरिया कर रही हैं या उनके साथ यदि कीड़े यदि आपको दिख रहे हैं तो वहाँ पर भी आप उपयोग कर सकते हैं। या कई बार लंग वर्म्स हैं साथ में जिससे छींकती हैं, धांस रही हैं, तो वहाँ पर भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। और वैसे भी आप अपनी भेड़ बकरियों की यदि जब भी पेट के कीड़े मारने की दवा देते हैं तो साल में दो या तीन बार देते हैं, तो आपको अलग अलग तरह की दवा देनी चाहिए। कई बार आपने एल्बोमार से करवा दी, कई बार आपने आईटेक से करवा दी, और कई बार आपने इस नीलजान से करवा दी, या कई बार आपने एक अच्छे साल से भी और से भी करवा दी। तो इससे क्या होता है कि आपकी भेड़ बकरियों में किसी भी तरह के पेट के अंदर कीड़े नहीं रहते हैं। पेट के अंदर कीड़े नहीं होंगे तो आपकी बकरियां स्वस्थ होगी, वजन भी बढ़ेगा, दूध देने वाली बकरियां भी कमज़ोर नहीं होगी, साथ में बकरियों में किसी भी तरह की कोई दिक्कतें भी देखने को नहीं मिलेंगी। अब ये क्या करती है कि जब भी यदि आप अपनी भेड़ बकरियों को ये दवा देते हैं तो इसके साइड इफेक्ट भी देखने को मिलते हैं। अब देखो इसमें साइड इफेक्ट क्या है। साइड इफेक्ट ये है कि जब भी यदि आप अपनी भेड़ बकरियों को ये दवा देते हैं तो वह एक से दो दिन पतला पानी सा या थोड़ा पतला है वह धस्त सा भी कर सकती है, यानी मींगनी की बजाय धस्त भी कर सकती है। तो उस स्थिति में आपको घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि ये आपकी भेड़ बकरियों में अच्छा वर्क कर रही है। यदि अच्छा वर्क कर रही है, कोई भी यदि आप इस तरह की दवा दे रहे हैं, नीलजान दे रहे हैं, उसके बाद में मींगनी की बजाय दस्त कर रही है एक से दो दिन, तो आपको घबराना नहीं चाहिए। देख लेना चाहिए कि आपकी भेड़ बकरियों की अच्छी डिवर्मिंग हो रही है, अच्छा काम कर रही है, और आपकी भेड़ बकरियों के इंटरनल ऑर्गन यानी पेट के अंदर जो भी कोई कीड़े हैं, वर्म्स हैं, अदर कोई दिक्कत है, उनको वह बाहर निकाल रही है, सफाई कर रही है, दिक्कत नहीं है, नुकसान नहीं करेगी। लेकिन इसकी डोज क्या है? इसकी डोज होती है एक एम एल पर तीन के जी बॉडी वेट, यानी जिन भेड़ बकरियों का वजन तीन के जी है तो आपको एक एम एल, और जिनका दस के जी है तो आप इसे तीन एम एल आप इसका उपयोग कर सकते हैं। इसी तरह से तीस के जी है, यानी तीस के जी की जो अडल्ट भेड़ बकरियां हैं उनमें आप दस एम एल ओरेली उपयोग कर सकते हैं, वह भी सुबह खाली पेट। यानी इस दवा को आप खाली पेट उपयोग करना है। ये देने के बाद में एक से दो घंटे तक आपको कुछ खिलाना पिलाना नहीं है, उसके बाद में आपको खिलाना पिलाना है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। आप आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि इसकी डोज कितनी होती है। यानी आपकी भेड़ बकरियां का तीन के जी बॉडी वेट है तो एक एम एल, इसी तरह से तीस के जी है तो दस एम एल, साठ के जी है तो बीस एम एल आप दे सकते हैं। अब रही बात रिपीट की, रिपीट यदि आपको यदि जिस प्रकार से ल्यूर फ्लूक है जो गले के नीचे सूजन आ गई या अदर कोई दिक्कत है, वर्म्स है, ज़्यादा दिक्कत है, तो आप 20 से 21 दिन बाद में रिपीट कर सकते हैं। और अदर जो ल्यूर फ्लूक तरह की डिजीज़ है तो उसमें सात दिन बाद में भी आप रिपीट कर सकते हैं। अन्यथा आपको दो महीने से लेकर के तीन महीने बाद में ही आपको रिपीट करनी है। इस बात का ध्यान में रखना, तीन महीने बाद में आप इसको रिपीट कर सकते हैं। अब रही बात प्रेग्नेंट की, देखो वैसे ये जो Levamisole Hydrochloride ऑक्सीक्लोजेनाइड साल्ट की जो दवा आती है वैसे ये प्रेग्नेंट बकरियों के लिए सेफ है, लेकिन कई बार दिक्कत क्या होती है कि यदि आप प्रेग्नेंट बकरियों को इससे यदि डिवर्मिंग कराते हैं तो वो बीच में अबॉर्शन हो जाता है, जो कि कई भेड़ पालक हैं, बकरी पालक हैं, उनने इस तरह की शिकायत की और हमने देखा भी है। तो उस स्थिति में आपको क्या करना है कि जैसे यदि आपकी भेड़ बकरियां यदि प्रेग्नेंट हैं, गाभिन हैं, कमज़ोर हैं, तो उस स्थिति में आप इस दवा का उपयोग उस स्थिति में न करें, ज़्यादा यदि आपको सेफ रखना है। और वैसे यदि आपकी भेड़ बकरियों के लिए प्रेगनेंसी सेफ होती है, यानी प्रेग्नेंट बकरियों के लिए हो या बड़े पशुओं के लिए सेफ दवा मानी गई है, लेकिन जो भेड़ बकरियां कई दिनों से यदि भूखी हैं, कमज़ोर रहती हैं, प्रेग्नेंट हैं, गाभिन हैं, तो उस स्थिति में उनको उपयोग न करें। यदि स्वस्थ है, अच्छा खाना पीना कर रही हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप उसकी डिवर्मिंग कराना चाहते हैं तो प्रेग्नेंट हैं तो भी आप उसकी करा सकते हैं, उस स्थिति में आपको कोई नुकसान नहीं होगा। साथ में इसकी डोज आपको ज़्यादा नहीं देनी है। कई बार क्या करते हैं कि जो बकरी पालक हैं दस एम एल की जगह बीस एम एल दे देते हैं, तो उसकी वजह से नुकसान करते हैं। जैसे तीस के जी की भेड़ बकरियां हैं उनको बीस एम एल दे दिया तो वहाँ पर यह नुकसान करती है। कहने का मतलब है कि वहाँ पर बकरियों में ये चांस रहते हैं इस तरह की जो प्रेग्नेंट बकरियां होती हैं। तो आप इसकी डोज सही दें, जितनी मात्रा मैंने बताई उतनी दें, रिपीट आपको जब करना है उतनी मात्रा में करें, तभी आपको भेड़ बकरियों में अच्छा रिजल्ट आपको नीलजान को देखने को मिलेगा। बहुत अच्छी दवा है, कई तरह के रोगों में ये अच्छा काम करती है और कई तरह के रोग होने से भी बचाती है, वजन बढ़ाने, कमजोरी दूर करने और इंटरनल वर्म्स में किसी तरह की दिक्कत न हो तो काम करती है। तो ये वीडियो जितना हो सकता है भेड़ पालक बकरी पालक हैं, ये दवा भेड़ों में भी उपयोग कर सकते हैं, सभी के लिए सेफ है। तो जितना हो सकता है शेयर करें, इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।